जब सम्यक्त्व की प्राप्ति हो जाती है और सच्चाई आपकी समझ में आ जाती है तो आप पुराने ढर्रे वाला जीवन चाह कर भी नहीं जी पाते, क्योंकि सच्चाई समझ आते ही सारी धारणाएँ, पूर्वाग्रह सब छूटने लगते हैं और समझ में आन, आने लगता है कि लक्ष्य क्या है और क्या होना चाहिए। सोच बदल जाती है, चिंतन बदल जाता है, आचरण सही होने लगता है, स्वार्थ से परमार्थ की ओर कदम बढ़ने लगते हैं। सारे ही जीव अपने जैसे हैं, ये बात समझ में आने लगती है। पांच अनुव्रत अपने आप जीवन में उतरने लगते हैं। सम्यक्त्व मिलने के बाद महावीर और महावीर की वाणी भी बहुत अच्छी तरह से समझ में आने लगती है। महावीर के साथ एक ऐसा रिश्ता जुड़ता है जो सम्यक्त्व के मिलने से पहले कभी नहीं जुड़ा था। संसार से उदासीनता और स्वयं के साथ प्रसन्नता और एकांतता अच्छी लगने लगती है। अठारह पापों से दूरी अच्छी लगने लगती है। वीतराग ज्ञानी पुरुषों के वचन भाने लगते हैं। जो लगाव पहले जगत के साथ था वही लगाव अब ज्ञानी पुरुषों से होने लगता है। आत्मा, कर्म, पुनर्जन्म के सिद्धांत सच लगने लगते हैं और समझ में भी आने लगते हैं। संसार से विरक्ति सी हो जाती है। कुछ इतने ऊंचे भावों में चले जाते हैं कि साधु तक बन जाते हैं और कुछ एक श्रावक। तो सम्यक्त्व के मिलने को छोटी बात न माने, वो बहुत बड़ी बात है। इतनी बड़ी बात है कि ये आपके जन्म मरण के चक्र पर ब्रेक लगा सकती है। तो महावीर कहते हैं सम्यक्त्व का महत्व आंखों और इसके जो दूषण है इनसे बचो।